श्रोताओं नमस्कार। आज के विकास प्रभा कार्यक्रम में हम जिस विषय को लेकर आपके बीच हैं वो है गांव के विकास की कहानी। विकास प्रभा हमारा एक ऐसा कार्यक्रम है जो विकासात्मक गतिविधियों को लेकर प्रस्तुत होता है और इसमें आज हमने एक रियल स्टोरी जो कि गांव के बदलाव को सामने ला रही है और काफी प्रेरक है, ये बांटी है, साझा की है और इसके लिए हमने अपने स्टूडियोज में आमंत्रित किया है विजय मनोहर तिवारी जी को, जो कि वरिष्ठ पत्रकार और लेखक हैं और आमतौर पर गांवों के विकास के साथ काफी करीब से जुड़े हुए हैं। विजय मनोहर जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम विकास प्रभा में बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार।
विजय जी, बात की शुरुआत करें हम और विकास की बात करें तो आमतौर पर जो गतिविधियां दिखती हैं गांव में बदलाव की, कभी कोई कंस्ट्रक्शन होता है या सड़कों का निर्माण होता है और इसे ही विकास हम समझते हैं। लेकिन क्या आपकी नज़र में देश में कुछ ऐसे गांव भी हैं, चूंकि आप गांव-गांव तक भीतर में पहुंचे हैं और इस विषय पर कुछ लिखा भी है आपने, क्या कुछ गांव ऐसे भी हैं जहां लोगों ने एकजुट होकर बदलाव की पहल की है और एक परिवर्तन लाके दिखाया है? कुछ उस बारे में बताइए हमें।
देखिए, ये बड़ी उथली परिभाषा है किसी भी विकास की कि सड़क बन गई है या उस तरह के कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर के काम हो गए हैं बुनियादी संरचना के, और हम समझते हैं कि ये डेवलपमेंट है, ये विकास है। मैं समझता हूँ ये बहुत ही उथली परिभाषा है और मैं जिन गांवों का जिक्र आपसे अभी करूंगा वो ये साबित करते हैं कि जब तक आप उनकी आत्मा में बदलाव ना लाएं, गांव की जो सोल है, गांव की जो आत्मा है, उसमें ना बदलाव लाएं सक्रिय तौर पर, तब तक जो भी आप कर रहे हैं वो सब बाहर से किया गया एक इलाज है उस बीमारी का जिसके बारे में आपको कुछ पता ही नहीं है।
हम्म।
और उस कड़ी में मैं सबसे पहले मध्य प्रदेश का ही एक गांव है, भोपाल राजधानी से तकरीबन 200 किलोमीटर के फासले पर है ये, और ये नरसिंहपुर जिले में आता है और उस गांव का नाम है बघवार।
जी। हम्म।
वो मुश्किल से बारह सौ डेढ़ हजार की आबादी का एक गांव है, लेकिन इस गांव ने अपने लोगों के जरिए जो तस्वीर हमारे सामने आज पेश की है वो वाकई हम सबका हीमोग्लोबिन बढ़ाने वाली है।
अच्छा।
और ये काफी साल पुरानी बात है, सत्तर के दशक के उत्तरार्ध में इस गांव के कुछ लोगों ने ये तय किया कि हमें कुछ चेंज यहाँ करना चाहिए और कुछ बदलाव लाने चाहिए जो दूसरों को भी प्रेरणा बने। बाद में पहले हम खुद एक ऐसे मकाम पे जाके खड़े हो जाएं।
जहाँ हम दिखा पाएँ कि सामूहिक परिश्रम या सामूहिक पहल के क्या परिणाम हो सकते हैं। तो बघवार में 1970 के दशक में कुछ लोगों ने ये सामूहिक संकल्प लिया कि हम पंचायत के किसी भी प्रकार के चुनाव में नहीं जाएँगे। हम चुनाव में कोई अपनी ऊर्जा और अपना समय नष्ट नहीं करेंगे, बल्कि हम चुन लेंगे जो भी योग्य है उम्मीदवार, उसको हम चुन लेंगे, वो गाँव के लिए काम करेगा, हम वोटों के पचड़े में नहीं पड़ेंगे।
हम्म।
और ये एक ऐसा संकल्प था जिसने इस इस गाँव का ध्यान जो है, बाकी लोगों का ध्यान इस तरफ़ खींचा। और इस गाँव ने ये संकल्प लगभग चार दशक तक निभाया और उन्होंने कभी चुनाव में पार्टिसिपेट नहीं किया।
जी।
और फिर गाँव में जो टैलेंट था, उसका उन्होंने उपयोग किया। जैसे कुछ सेवानिवृत्त अधिकारी थे जो कृषि विभाग में रहे या शिक्षा विभाग में रहे, वो लौटकर अपने गाँव आए और उन्होंने अपनी जो कृषि विभाग में काम करने का जो उनका विशेषज्ञता थी, जो अनुभव था, उसका उपयोग उन्होंने गाँव में परामर्श करने में किया।
हम्म।
तो इस तरह से छोटे छोटे बदलाव उन्होंने लेते गए वो, और आखिर में ये गाँव ये एक आदर्श गाँव घोषित हुआ और देश भर से तमाम राज्यों के कई सरकारी प्रतिनिधि, ग्रामीण जनप्रतिनिधि वो इस गाँव का दौरा करते हैं और वो देखते हैं कि कैसे इस गाँव ने अपनी शक्ल बदली।
अच्छा तो एक तो ये हुआ कि वहाँ के स्थानीय लोगों का योगदान सहायक हुआ। किस किस तरह के बदलाव आपने देखे हैं?
देखिए, उन्होंने सबसे पहले जो अपने गाँव की दशा सुधारने के लिए जो जो बेसिक चीज़ें ज़रूरी हैं कि उन्होंने सबसे पहले कुछ अच्छी सड़कें बनवाई। और गाँव में हम देखते हैं कि सकरी गलियाँ होती हैं और कोई नियम कायदे नहीं होते हैं, चूँकि ट्रैफ़िक वगैरह कुछ नहीं होता, इसलिए जिसकी मर्ज़ी आती है वहाँ तक वो घर बना लेते हैं। इन्होंने एक नियम तय किया कि हमें इतनी चौड़ी सड़कें ही बनाना है और उसके तहत उन्होंने गाँव के लोगों को राज़ी किया और खासी टू वे सड़कें उस गाँव के अंदर आपको दिखाई पड़ेंगी और खाली ज़मीन के हर टुकड़े पर उन्होंने हरियाली विकसित की और उसकी रखवाली की। उन्होंने गाँव की जब आप किसी गली से गुजरते हैं तो जो खाली मकानों की दीवारें जिनसे हम आमने सामने होकर गुजरते हैं, उसको उन्होंने नोटिस बोर्ड की तरह इस्तेमाल किया और पूरे गाँव की दीवारों पर उन्होंने दुनिया की सारा सामान्य ज्ञान, जो जनरल नॉलेज है, वो लिख दिया पूरे गाँव में।
अच्छा।
अब आप गाँव की गलियों से गुजरते जाइए और वो सारा कुछ पढ़ते चले जाइए कि भारत में कितने प्रांत हैं, दुनिया में कितने देश हैं, उन प्रांतों की कितनी राजधानियाँ हैं, वहाँ राष्ट्रपति हमारे कौन कौन रहे हैं, प्रधानमंत्री कौन कौन रहे हैं, हमारे चार वेद कौन से हैं, हमारे अठारह पुराण कौन से हैं, हमारे 108 उपनिषद कौन से हैं, और हमारा राष्ट्रगान क्या है, हमारा राष्ट्रगीत क्या है, भारत का संविधान कब लागू हुआ, संविधान सभा में कौन कौन लोग थे। तो इस तरह से उन्होंने पूरे देश का, पूरे मध्य प्रदेश का जो जनरल नॉलेज है वो पूरी दीवालों पर इतने सुंदर और साफ़ अक्षरों में लिख दिया है कि आप हैरत में पड़ जाते हैं कि इस खाली जगह का ज़्यादातर लोग कुछ भी इस्तेमाल करते हैं या नहीं करते हैं, उसको उन्होंने इस खूबसूरती से इस्तेमाल किया।
जी।
इस गाँव को उन्होंने इस हद तक काम किया कि सरकार अगर किसी निर्माण कार्य को लेकर कहीं फंड देती है, कोई पैसा देती है, इस गाँव के लोग अपनी शर्तों पे वो बनवाते हैं।
हम्म
वो सरकारी सिस्टम के तहत नहीं बनवाते हैं और स्थानीय प्रशासन ने उनके काम को देखकर ये विशेष उनको अनुमति दी हुई है कि जैसा आप चाहें वैसा बना लें।
हम्म हम्म।
कोई ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पीडब्ल्यूडी ही बनाने जाएगा।
जी।
वो गाँव के लोग खुद डिज़ाइन करते हैं, खुद ही मेहनत करते हैं, खुद अपने गाँव की ज़रूरत के हिसाब से वो भवन या जो भी बनना है उसका निर्धारण करते हैं और उसके बाद अगर उसमें फंड कम पड़ रहा है, सरकार ने जितना फंड दिया है और उनको लगता है कि नहीं, हमको इसमें एक लाख रुपए और लगाकर अपनी ज़रूरत के हिसाब से बनाना चाहिए तो वो अपनी तरफ़ से भी उसमें जोड़ते हैं उस काम में।
हम्म
और ऐसे उन्होंने वहाँ जो सामुदायिक भवन बनवाए हैं अलग अलग आप देखेंगे तो आप किसी भी राजधानी में जो हमारे माननीय मंत्री या जो वरिष्ठ अधिकारी जिस तरह के घरों में रहते हैं, वैसा रख रखाव किया हुआ वो सामुदायिक भवन आपको मिलेगा, जहाँ पूरे गाँव के सारे उत्सव वहाँ लोग मनाते हैं।
हम्म जी। हाँ हाँ।
और जैसा कि मैंने कहा कि उन्होंने पूरे गाँव को एक पाठशाला में बदल दिया है।
जी जी।
तो जो आसपास पानी बह के जाता था बारिश का तो उन्होंने कुछ चेक डैम बना दिए हैं, कुछ अच्छे स्टॉप डैम बना दिए हैं, और उससे उनके गाँव का जो ग्राउंड वाटर लेवल है, पिछले 25-30 सालों में वो इतना बढ़ गया है कि वहाँ कभी पानी की कोई समस्या नहीं होती है।
हम्म बहुत अच्छी बात, क्योंकि आमतौर पर ये जो छोटी छोटी समस्याएँ होती हैं, यही बाद में विकराल रूप भी लेती हैं और कई बार यही प्रशासन से भी गाँव वालों की अपेक्षाएँ होती हैं, लेकिन उन्होंने इनका निदान अपने आप में रहकर ढूंढा। क्या बाहर वालों को भी, बाहरी दुनिया को भी ये खबर है कि इन गाँवों में ऐसा कुछ चमत्कार हो गया है?
बिल्कुल, जैसा मैंने बताया कि जब ये गाँव धीरे धीरे इसने अपने आप को बदलना शुरू किया, जब यहाँ इन्होंने ये संकल्प लिया कि यहाँ हम चुनाव में नहीं जाएँगे, कभी कोई चुनाव लड़ेंगे ही नहीं, इसमें हम अपना समय, अपनी ऊर्जा और अपना पैसा बिल्कुल नष्ट नहीं करेंगे तो ये खबरें बाहर गईं। जब उन्होंने वहाँ पानी को रोका और स्टॉप डैम और चेक डैम और बहुत ही सुंदर तरीके से डिज़ाइन करके ऐसा नहीं लगेगा आपको जाएँगे तो कहीं कोई सरकारी काम हुआ है। वो आपको लगेगा कि इस गाँव के लोगों ने उठकर खड़े होकर और एक साथ ये सारा प्रयोग किए हैं।
हम्म
तो वो साफ़ सफ़ाई, उस गाँव में गजब की साफ़ सफ़ाई आपको नज़र आएगी। उस गाँव का कोई भी कोना आपको खाली ज़मीन का आपको बिना हरियाली के नहीं मिलेगा। उस गाँव में आप इस तरह का जैसा मैंने कहा कि पूरा जनरल नॉलेज उन्होंने वहाँ लिख दिया है और वो जो सेवानिवृत्त अधिकारी लोग वहाँ आकर बसे हैं, वो इतनी इतनी खूबसूरती से आपको welcome करते हैं और वो पूरा बताएँगे कि 40 सालों में उन्होंने किस तरीके से ये सारा बदलाव किया है।
हम्म
तो हर दिन आप किसी भी समय वहाँ जाएँगे तो आप पाएँगे कि मध्य प्रदेश के या पड़ोसी राज्यों का कोई एक प्रतिनिधि मंडल जो गाँव से जुड़े हुए विभाग हैं सरकारी या ग्राम पंचायतें हैं, उनके लोग उस गाँव को भ्रमण करने आते हैं और उन प्रयोगों को देखते हैं कि कैसे आपने ये बदलाव आप लाकर दिखाए।
हम्म वाकई देखने लायक है। आपने तो लगभग पूरे देश का दौरा किया और काफ़ी व्यस्तता रही इस बीच आपने अध्ययन जब किया इन गाँवों का तो क्या जो सरकारी सिस्टम का रवैया है, इन गांवों के बदलने में सहायक रहा या कोई ऐसा उदाहरण कि जिसके बिना भी बदलाव लोगों ने लाया, किसी और गांव की बात करें?
देखिए, ऐसे कई गांव हैं देश में, और मैं जो सरकारी सिस्टम के रवैये पर आपने जो प्रश्न किया है, मैं मुझे याद आ रहा है महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले का एक गांव हिवरे बाजार। ये बहुत ही उजाड़ और सूखा गांव था जहां ग्राउंड वाटर काफी नीचे था। ये भी बात सत्तर और अस्सी के दशक की मैं बता रहा हूं।
हम्म
लेकिन 1990 में एक पुणे विश्वविद्यालय से एक पोपटराव पवार नाम का युवा, जो इस गांव का जन्मा है, और वो पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद में अपने गांव लौटने का निर्णय लेता है। तो एक ऐसे गांव में जो सूखा है, जहां से ज्यादातर आबादी पलायन कर चुकी है पुणे या मुंबई, और वो उस गांव में जब आने का निर्णय लेता है तो वो एक बड़ा निगेटिव लोगों में, उसके परिवार में किसी ने उसको welcome नहीं किया।
जी।
लेकिन अंततः गांव के ही कुछ युवाओं ने उसका स्वागत किया और उसको अपना सरपंच बनाया। इस व्यक्ति ने उन्नीस सौ छियानवे में सिर्फ छह साल के अंतराल में अपने गांव हिवरे बाजार को लाकर उस स्थिति में खड़ा कर दिया कि इसने पूरे देश के सामने ये घोषणा की कि एक मच्छर लाइए मेरे गांव में कहीं से भी और सौ का नोट ले जाइए। इतना साफ सुथरा गांव उसने छह साल में बना के रख दिया।
हम्म
और अब आपने जो सरकारी सिस्टम का सवाल किया तो देखिए, जब कोई पॉजिटिव चेंज, जब कोई सकारात्मक बदलाव विकास की किसी भी पहल सामूहिक हो या एकाकी हो, अपने स्तर पर ली गई हो, किसी ऐसी पहल से जब कोई बड़ा बदलाव होता है तो निश्चित रूप से जिस सरकारी सिस्टम को लोग कोसते हैं पूरे समय, एक अद्भुत किस्म का सकारात्मक रवैया उनका भी देखने को मिलता है। आपको जानकर हैरानी होगी हिवरे बाजार के मामले में कि जब जयराम रमेश ग्रामीण विकास मंत्री थे और इस गांव की प्रसिद्धि जब पूरे देश में हुई तो ग्रामीण विकास मंत्री जयराम रमेश उस गांव आए और उन्होंने जब पोपटराव के साथ उस गांव को पूरा देखा तो उन्होंने 12 करोड़ रुपए की लागत का एक ट्रेनिंग सेंटर वहां घोषित किया कि एक ऐसा ट्रेनिंग सेंटर यहां बनाया जाए जहां ऐसे हजारों हजार पोपटराव पवार तैयार हों, जिनके क्लोन तैयार हों।
जी। हम्म जी।
उन्होंने कहा था कि अकेले एक पोपट से काम नहीं चलेगा, हमें इसके क्लोन बनाने पड़ेंगे। अब उस 12 करोड़ रुपए लागत का वो ट्रेनिंग सेंटर वहां बन गया है, जहां आपको जानकर हैरानी होगी फिर से कि महाराष्ट्र के गांवों के विकास से जुड़े हुए जितने भी सरकारी विभाग हैं, ग्रामीण विकास, स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्यावरण, वन, कृषि, इन सारे विभागों के जो सरकारी अमला है ये पोपट राव से ट्रेनिंग लेने आता है।
हम्म अच्छा।
और पोपट राव उनको बताते हैं कि आप सरकारी सिस्टम में रहकर क्या ऐसा करें और वो कैसे करें कि गांव में जो सरकारी योजनाएं तमाम केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से गांव के विकास के लिए आती हैं, उनका सच्चे अर्थों में क्रियान्वयन गांव में हो सके, वो रवैया आपका कैसा होना चाहिए।
हम्म हम्म जी। हम्म
तो सरकार ने ये उदारता दिखाई, सरकार ने अपना एक कदम आगे बढ़ाया उस गांव में कि भाई हमारे लोगों को भी आप थोड़ा तौर तरीका ठीक बताइए कि कैसे हम लोग मददगार हो सकते हैं इस तरह की क्रांति में।
बहुत अच्छी बात। क्या हमारे दूसरे गांव भी इनसे प्रेरणा लेकर ऐसी ही पहल कर सकते हैं जैसे कि इन दो गांवों ने की, कोई और गांव की कहानी आप बताएं।
हाँ, बिल्कुल ऐसे भी बहुत सारे गांव हैं और इनके आसपास ही जब आप जाएंगे, आप जब अहमदनगर जिले में हिवरे बाजार को आप घूमेंगे और उसके 30 किलोमीटर के फासले पर अन्ना हजारे का बहुत विश्व प्रसिद्ध गांव है रालेगण सिद्धि, ये भी अहमदनगर जिले में आता है।
हम्म हम्म। जी।
तो ये गांव में जब इस स्तर के बदलाव हुए जो राष्ट्रीय स्तर पर सुर्खियों में आए और राष्ट्र का ध्यान इन गांवों ने अपने प्रयोगों के माध्यम से खींचा, तो आसपास के गांवों में भी आप देखेंगे कि एक, एक प्रेरणा हुई और एक जागरण हुआ और उन गांवों के युवाओं ने भी आना शुरू किया और देखना शुरू किया और छोटे-छोटे स्तर पर जो बदलाव वो कर सकते थे उनके लिए हिवरे बाजार या रालेगण सिद्धि या बघवार मध्य प्रदेश का ये सीनियर हैं और इनकी तर्ज पर बहुत सारे ऐसे गांव तैयार हुए हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
बघवार ने जब ये निर्णय लिया था कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे तो उस समय आसपास के गांव में वो ये प्रचार करने गए कि चुनाव लड़ने में चुनाव से।
जी जी जी।
कोई समझदारी नहीं है, हमें झगड़ों में नहीं पड़ना चाहिए, विवादों में नहीं पड़ना चाहिए।
हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म।
तो ऐसा ही एक और एकल स्तर का एक गांव है उत्तराखंड में जो मुझे देखने को मिला, वहां एक बिल्कुल ही अलग तरह का काम किया वहां एक स्कूल के शिक्षक ने।
हम्म हम्म। अच्छा, वो किस तरह का काम था उनके द्वारा?
वो एक सच्चिदानंद भारती नाम के शिक्षक हैं जो चिपको आंदोलन जब सत्तर के दशक में उत्तराखंड में पेड़ों को लगाने के लिए और बचाने के लिए चला था, चंडी प्रसाद भट्ट का आंदोलन था, उस समय वो उनकी युवा वाहिनी में हुआ करते थे सच्चिदानंद भारती।
हम्म हम्म। जी।
1980 में ये शिक्षक हुए और अपने गांव उफरेंग खाल नाम का इनका गांव है गढ़वाल जिले में, वहां लौट कर आए।
हम्म हम्म।
तो इन्होंने एक समस्या अपने गांव की उसी तरह की पर्यावरण से जुड़ी हुई थी कि जो उत्तराखंड के जो पहाड़ हैं खासतौर से इनके इलाके के, वो पूरी तरह से बंजर और बिल्कुल हरियाली शून्य पहाड़ थे।
हम्म।
तो उन्होंने वृक्षारोपण का एक बहुत व्यापक अभियान अपने गांव से शुरू किया, अपने गांव के पहाड़ों से शुरू किया। वहां मैदानी नहीं है, पहाड़ हैं वहां। और उन्होंने काफी सफलतापूर्वक वो छह सात साल अभियान चलाया, लेकिन छियासी सतासी में एक फिर सूखा पड़ा था और उसमें उनकी पूरी जो पौधे उन्होंने लगाए थे और जो वृक्ष बनने की ओर अग्रसर थे वो सब सूख गए थे।
अच्छा।
आखिरकार उन्होंने फिर पहाड़ों में पानी को रिचार्ज करने का एक गजब का काम किया और एक हजार लीटर से लेकर एक लाख लीटर के कोन की डिजाइन के उन्होंने पहाड़ों में गड्ढे करना शुरू किए ऊपर से लेकर नीचे तक।
हम्म हम्म हम्म।
अब आप कल्पना करिए कि आप ऊपर से लेकर नीचे तक उन्होंने उस तरह के अलग अलग साइज के बहुत सुंदर गड्ढे किए व्यवस्थित, और बारिश का पानी जब ऊपर से भरना शुरू हुआ तो वो सारे गड्ढे भरे और उनमें से रिस रिस के पानी नीचे के गड्ढों में गया और पूरा पहाड़ रिसने के बाद में एक सूखा रौला नाम का एक नाला था जो सिर्फ बारिश में बहता था और बाकी आठ दस महीने सूखा रहता था।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
वो नाला बारह महीने बहने वाली एक धारा में तब्दील हो गया। पूरा नाला रिचार्ज कर दिया उन्होंने, जिसका बाकायदा नामकरण संस्कार हुआ।
हम्म हम्म।
हमने नदियों के नामकरण हमें नहीं पता किसने किए हैं, ये हजारों सालों से भारत की सनातन सभ्यता में सभी नदियों के नाम हैं, लेकिन इस सूखा रौला नाले का बाकायदा नामकरण हुआ जिसका नाम रखा गया गाड गंगा।
जी।
ये गाड खरक नाम के एक गांव की पेयजल की समस्या इस प्रयोग ने हमेशा के लिए खत्म कर दी और 24 घंटे 12 महीने बहने वाली एक धार में ये बदल गया। तो सच्चिदानंद भारती ने जो वाटर रिचार्जिंग के पहाड़ों में जो प्रयोग किए हैं उनको देखना एक अलग तरह के अनुभव से गुजरना है कि एक व्यक्ति चाहे तो क्या कर सकता है।
हम्म हम्म।
तो ये उन्होंने वहां उत्तराखंड में पेड़ों को लगा के, और मैं जब आपसे बात कर रहा हूं इन 40 सालों में सच्चिदानंद भारती ने अपने गांव के बाद ये प्रयोग फिर आसपास के गांव में ले गए वो, और आसपास के लोगों को पता चला तो वो इधर आए, और ऐसा करके लगभग 140 गांवों में ये व्यक्ति आज तक 50 लाख जीवित पेड़ लगा चुका है।
ओहो।
ये चुनौती देते हैं आपको, आप किसी भी पहाड़ पे जाके खड़े हो जाइए कि आप गिन लीजिए यहाँ पचास हजार से एक पेड़ कम नहीं है।
जी।
तो इस तरह का गजब का काम इन गांवों में हुआ है।
हम्म हम्म। काफी प्रेरक कहानियां हैं जो आज आपके साथ हमने अपने इस कार्यक्रम विकास प्रभा में साझा की हमारे श्रोताओं के बीच। वे स्वयं भी अपने आसपास अपने गांव में ऐसा बदलाव ला सकते हैं जैसा कि बगवार, हिरने बाजार या उफरैंखाल के लोगों ने लाया। और एक व्यक्ति भी शुरुआत करे तो लोग साथ में जुड़ते जाते हैं और फिर ये कहानी जनता के बीच आती है, लोगों के बीच आती है और एक प्रेरणा बनती है। आज जो आपने हमारे श्रोताओं के साथ ये जानकारी साझा की विजय मनोहर तिवारी जी, इस जानकारी का और विकास प्रभा में समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।